नमस्कार दोस्तों बीपीए न्यू चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूं प्रेम पर बहुत डारेक्टर एंड बिरुचीफ हर्याना साथियों जैसे कि हम आपको लगबग पिछले तीन-चार महेने से पूरे हर्यान के खबरों से अवगत करा रहे हैं एक स्वागत करता हूं दूसरा उसके साथ ही पूरे परिवार को पूरे गाउं को पूरे चेत्र को आपको बीपीए न्यू टीम के तरफ से हर्दिक बढ़ाई देता हूं आपका ये वर्स सुलमंगल में हो अब हम जाना चाहेंगे आपसे कि आपको इस योजना में कैसा विकास करिये रहा है सलु से पहले मैं आपको बथ दन्युवाद करता हूँ आपकी फूरी टीम का बहुत दन्युब करता हूँ जो आप इस इतने पिछडे एरिया में आकर आ आपनेा अमारे गांच के बारे में जान ने की कोशिस किये और उसका सर्वे किया जी तो मैं आपको बताता हूँ कि इ और एक समान विकास काले के जहां दीज़ूरति वहा प्राष चेंट टो हमने यह गाहों मेन कि हमारे 95 परसेंट जो रास्ते सारे कंप्लीट है हमारे निकासी बहुत बहुत बायतर है हमारी हमने द्जिक्सा पर भुरास्टी पर प्राइब कर देखा है और पुरानी लाइन ती जो तारों की जो डेमेज थी बिल्कूल उसमें हाथ से कड़ रहता था उसकी जगे हमने वो केवल डलवा दिये पूरे गाम में और हमारे गाम में सोले घंटा लाइट आ रहे हैं और ट्रांस फार्वर में जब भी कोई दिखत हो ते हम इसलिए भी वहाग से बात करते हैं सब्सक्राओं अधियोर में सब्सक्राइब लेया कर दोट्राओं प्रसासे भरपूर सायोग मिला मैं बारती जिंता पारटी का धन्यवाद करना चाहता हूं जो हमारे यहां से पहले मंत्री रहे थे अब भी मंत्रियें कि पहले मंत्री जी ने बिना बेद बाव के मौमडन गाम होने के बाद क्योंकि हमारे यहां से बहुत कम निकलने के बाद भी विदायक नहीं को समान रूप से ग्रांट दिये और बहुत अच्छा से उग दिया है तो यह थे भाई अनिल सर्पंच मीरपूर गाओं हतीन विदान सभा जिला पलवल से और यहां के जो प्रेजेंट विदायका वो भाई परविन डागर जी है और भाई ने बताया कि क्रिशन पाल गुजर जी जो मंत्री रहे और उन्हों बिना किसी भेद भाव के क्योंकि देखिए कई एक राष्टिय चैनल है जो वो हिंदू मुस्लिम एक भाई चारे को खराब करने की बरबाद करने की कोशिश करते हैं जबकि ऐसा नहीं है भारतिय जनता पार्टी की भी एक सोच है कि यहां हिंदू वर्षिज मुस्लिम नही मनत्री और भारतिय जनता पार्टी से जितने भी ग्रांट मांगे गई उन्होंने बिना भेद भाव के दी विजली पर भी काम हुआ, एजुकेशन पर भी काम हुआ तो सर और आप भारती जंता परटी से सरकार से आप क्या कहना चाहेंगे क्या पेक्स रखते हैं मैं सबसे पहले तो अपने गाउं का धन्यवाद करता है क्योंकि में रिजब कोटे से एक चुनकर सरपंज बनाया था हमारी काले कारे कालब जाने पर है जो भी आगे सरपंज बने उसको बिगना बेदबाव कर विकास कारे दे जो भी गरांट मांगे जाए जिसकी ज़रत है उसकी विकास की गरांट